नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप लोग का एक बर फिर से दायार शो में तो दोस्तों बहुत से ऐसे इंडियन से जिनको यह शिकायत रहती थी कि भारत की जो फॉर्ण पॉलिसी है वह एग्रेसिव नहीं है उसके अंदर उतना अग्रेशन नहीं दिखता है जितना चाइना क पॉरिसी में दिखता है यह जितना अमेरिका या किसी और वेस्टन ड्वलपड नेशन के देश में देखने को मिलती है वह अग्रेसिवनेस भारत के केस में नहीं देखने को मिलती तो दोस्तों उनकी शिकायद जो है वो इस आर्टिकल से दूर हो जाएगी जैसा आप यहाँ देख सकते हैं कि वाई इंडियन होकी टीम पुल्ड आउट ऑफ 2022 CWG दोस्तों CWG का मतलब है Commonwealth Games तो दोस्तों इसका पूरा essence यह है कि भारत की जो होकी टीम है उसने officially रूप से अपने आपको जो Commonwealth Games है जो की 2022 में होना है ब्रिटेन में उससे अपने आपको बाहर कर लिया है तो दोस्तों जो लोग नहीं जानते कि Commonwealth Games क्या है तो दोस्तों देखिए Commonwealth एक पूरी organization है एक कई देशों का ग्रूप है जिसमें करीबन 57 के आसपास में देश है उनका एक अपना ग्रूप है और यह वही देश है दोस्तों तो कहीं ना कहीं यह ब्रिटेन के लिए कि इजदत और साख का एक बहुत बड़ा एक समारो होता है कैसी ceremony होती जिसमें अपनी ब्रिटेन जो है एक कहीं ना कहीं अपनी ग्लोरी दिखाने की कोशिस करता उन गेम्स के जरीए तो अब इसको एक बहुत बड़ा देखे जटका लगा है क्योंकि भारत सरकार ने साफ तौर पे अपने से तो नहीं कहके लेकिन यह समझी कि इंडियन होकी टीम का ओफिशिल स्टेटमेंट है जिसको आप गूगल पर जाके देख सकते हैं उन्होंने ओफिशिल पेपर रिल इसकर के कह दिया है कि वो बिटेन में होने वाले 2022 के कॉमन वल्ड गेमस में हिस्सा नहीं लेगी और इस चीज़ की दोस्तों ऐसा नहीं है कि चर्चा नहीं हो रही है खास तोर से इंडिया को लेकि क्योंकि इंडिया ने एक के बाद एक दूसरा यह बहुत बड़ा जटका लिया है ब्रिटेन को उसकी पॉलिसी इसको लेके वो भी इन्होंने साफ साफ अपने स्टेट्मेंट में यह कहा है कि डियू टूदर डिस्क्रिमिनेटरी पॉलिसी ऑफ दी ब्रिटेन क्योंकि दोस्तों आपको मालूम होगा कि अभी कुस दिन पहले ही जह है ब्रिटेन आप यहां barnally वेजिता यहां हमारे मिंवट्किन आप गृगना पुसको जो है आप जो है आप नहीं कर रही हो तो इसके बाद उन्होंने यह का कि लेग कर दो लोगों की एंट्री को लेके तो क्या कि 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 में उनों कि लिस्ट में शामिल कर लिया जिसमें ब्रिटेन के अगर नागरिक भारत आते हैं तो उनको भी जो है दस दिन के कॉरिंटाइन से गुजरना पड़ेगा साथ ही साथ तीन टेस्ट से होके भी गुजरना पड़ेगा चाहे वो वैक्सिनेटेड ही क्यों ना हो जाहे उन्हों से जो और नो डोस्फिक उनाले लियों नोने तीन से चार दवाईएउं की डोस्फको उनाले लियो लेकिन उनको भारत में कॉरिंटाइन से गुजरना ही पड़ेगा तो ये एक जटका लगाई था जिसके बाद ब्रिटेन के जो वहां के जो विदेश सचिव थे उन्होंने ये का कि हम भारत से इस चीज़ को लेके निगोशीट कर रहे हैं इसमें कोई ऐसी बहुत ज़्यदा परिशानी की बात नहीं है लेकिन उसके बाद भी जो है कहीं न कही एक्षन लेने में ब्रिटेन पीछे रहा पिछले चार-पांथ दिन से अब इसके बाद भारत में दूसरा तगड़ा जटका देते हुए अब इनको क्या किया कि इनके यहां जो पा गेम होंगे कामनवेल्ड गेम्स के उससे ही अपने आपको पीछे ले लिया और भारत के अ बहुते ही ज्यादा नुकसान पहुचा रही है और यह ब्रिटेन के आने वाले समय में अच्छी साबित नहीं होने वाली है तो अब जो है कहीं ना कहीं अब यह भारत ने एक तैय कर लिया कि टिट फॉर टैट पॉलिसी को ही पालन करेगा पूरी तरीके से अब समय इस बात करने की पूरी तरीके से कोशिस की है तो दोस्तों आप लोग का इस पूरे ईशू पर क्या राया है कि भारत की इस घर्रेसिव पॉलिसी को भारत को चालू रखना चाहिए आगे और इस घर्रेसिव का भारत को भारत को भ disciश्य में पॉजिटिव इंपक्ट दिखेगा या कि दोस्तों जो भी राय हो आप अपने इस राय को कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करिए वीडियो को ज्यादा ज्यादा लाइक करिए दूसरों के साथ ज्यादा ज्यादा शेयर कीजिए थैंक यू दोस्तों थैंक यू पर वाचिंग दे वीडियो जै हिन जै भारत